अस्सी शब्द प्रति मिनट dictation स्टार्ट। सर्वोच्च अदालत की जस्टिस एस ए नज़ीर की अगुवाई वाली पाँच सदस्यीय संविधान पीठ ने चार एक के बहुमत के फैसले में छह साल पहले किए गए एक हज़ार और पाँच सौ रुपये के नोटों के विमुद्रीकरण को सही ठहराया है, जो वाकई मोदी सरकार के लिए एक बड़ी कानूनी जीत है, जिसके व्यापक राजनीतिक प्रभाव से इनकार नहीं किया जा सकता। दरअसल विपक्षी दल प्रधानमंत्री मोदी पर मनमाने ढंग से नोटबंदी करने का आरोप लगाते रहे हैं। संविधान पीठ ने स्पष्ट किया कि न तो यह निर्णय अतार्किक था और न ही आनुपातिकता के सिद्धांत के विरुद्ध था। यही नहीं, उसने पुराने नोटों को बदलवाने के लिए दिए गए बावन दिनों को भी पर्याप्त माना। सरकार ने नोटबंदी की जो तात्कालिक वजहें बताई थीं, उनमें नकली नोट, काला धन, आतंकी फंडिंग पर नियंत्रण के साथ ही डिजिटलीकरण को बढ़ावा देना भी एक उद्देश्य था। मगर कोर्ट ने स्पष्ट किया है कि वह प्रासंगिक नहीं है कि ये उद्देश्य हासिल हुए या नहीं। वास्तव में यह न्यायपालिका और कार्यपालिका के बीच की लक्ष्मण रेखा को भी दिखाता है। जैसा कि संविधान पीठ ने पी चिदम्बरम सहित याचिकाकर्ताओं के सारे वकीलों की दलीलों को खारिज करते हुए सिर्फ नोटबंदी के फैसले की प्रक्रिया तक खुद को सीमित रखा, वहीं जस्टिस नागरत्ना ने फैसले पर इस आधार पर असहमति जताई कि नोटबंदी का फैसला अधिसूचना के जरिए नहीं बल्कि कानून बनाकर किया जाना चाहिए था। विपक्ष के आरोपों के उलट कोर्ट ने कहा है कि केंद्र सरकार और रिजर्व बैंक के बीच छह महीने से इस विषय पर पर्याप्त विचार-विमर्श हुआ था। इस विमर्श के दौरान रघुराम राजन रिजर्व बैंक के गवर्नर थे। हालांकि बाद में उन्होंने स्पष्ट किया था कि उन्होंने नोटबंदी का समर्थन नहीं किया था, क्योंकि उन्हें लगा कि इससे जुड़ी अल्पकालिक आर्थिक लागत इसके दीर्घकालिक लाभ से अधिक होगी। सोलह नवंबर दो हज़ार सोलह को जब प्रधानमंत्री मोदी ने एक हज़ार और पाँच सौ रुपये के नोटों के चलन बंद करने का ऐलान किया, तब उर्जित पटेल रिजर्व बैंक के गवर्नर थे। इस फैसले के आलोक में समझा जा सकता है कि रिजर्व बैंक का स्वतंत्र अस्तित्व है, लेकिन ऐसे विषयों पर निर्णय लेने के लिए सरकार अधिकार प्राप्त है और नोटबंदी जैसे निर्णय लेने के लिए वह स्वतंत्र है, जिसे कोई नहीं रोक सकता। कहने की ज़रूरत नहीं कि इस फैसले के दूरगामी असर होंगे। स्टॉप।